जय हिंद दोस्तों, Study Ican में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आज का हमारा M P G K M C Q class number ten start हो चुकी है। पहला ऑप्शन जो है सॉरी पहला क्वेश्चन जो है आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तो फटाफट सभी लोग आंसर बताएं। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है स्टूडेंट्स। संतोष जी हेलो, अभिषेक, निखिल, शालिनी, रंभा मिश्रा, सभी का स्वागत है। जय हिंद सभी को। चलिए तो पहले क्वेश्चन का आंसर बताइए आप लोग। बहुत शानदार, काफ़ी लोगों के आंसर। देखिए पहला क्वेश्चन है आपके, अब तक मध्य प्रदेश राज्य की कितनी बार जनगणना हो चुकी है? ऑप्शन नंबर ए पाँच बार, ऑप्शन नंबर बी छः, ऑप्शन नंबर सी है सात बार और ऑप्शन नंबर डी चार बार। तो मध्य प्रदेश में अब तक कितने बार जनगणना हो चुकी है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आंसर आपको बताने हैं। बहुत शानदार स्टूडेंट जिन्होंने पाँच बताया, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए पाँच बार मध्य प्रदेश की अब तक जनगणना हो चुकी है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर है। वर्ष दो हज़ार ग्यारह में ग्यारह की जनगणना में भारत के जनगणना महानिदेशक कौन थे? Option number A Shri Chandramouli, option number B Kripa Shankara Kripa Shankar Mishra, option number C Prabhakar Bansade और option number D doctor Subramaniam. तो वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में भारत के जनगणना निदेशक महानिदेशक कौन थे? बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स। चलिए बहुत शानदार, काफ़ी लोगों के आंसर ऑप्शन नंबर ए आ गया है, श्री चंद्रा मौली जो हैं जनगणना के महानिदेशक थे, जो कि दो हज़ार ग्यारह में जनगणना हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में मध्य प्रदेश के जनगणना निदेशक कौन थे? देखिए एक होते हैं महानिदेशक और एक होते हैं निदेशक। तो अब हम बात कर रहे हैं निदेशक कौन थे। चलिए option number A Ram Darash Mishra, option number B Sachin Sinha, option number C है पुखराज मारू और option number D D K Arya. तो जनगणना निदेशक कौन थे? चलिए बहुत बढ़िया, काफ़ी स्टूडेंट ने यहाँ पर आंसर बताया जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी बताया है, सचिन सिन्हा, बिल्कुल सही है आपका। तो सचिन सिन्हा जो है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के निदेशक थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना स्वतंत्र भारत में कौन सी जनगणना थी? ऑप्शन नंबर ए पाँच, ऑप्शन नंबर बी छः, ऑप्शन नंबर सी सात और ऑप्शन नंबर डी आठ। तो वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना थी? चलिए बहुत बढ़िया, ये देखिए काफ़ी कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए आपको याद रखना है। बहुत बढ़िया कुलदीप, बिल्कुल। अब आपको आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर फोर का। काजल का आंसर आ चुका है, निखिल का भी आंसर है, दिव्या, अभिषेक, पवन, निशा पवार, अभिषेक और साक्षी सेन। तो काफ़ी स्टूडेंट्स के आंसर आ चुके हैं। फोर्थ का रहेगा ऑप्शन नंबर सी आपका सातवीं। तो वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना थी? ये सातवीं जनगणना थी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार अंतिम मध्य प्रदेश की जनसंख्या है। तो मध्य प्रदेश की जनसंख्या कितनी है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार? देखिए इतना कोई याद नहीं रखता है, लेकिन फिर भी आपको अगर सबसे आगे निकलना है तो ये सारी चीज़ें याद रखनी पड़ेगी। बहुत शानदार स्टूडेंट, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी बताया बिल्कुल सही। I hope आप लोगों ने तुक्का नहीं मारा होगा, तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी बताया बिल्कुल सही है आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में पुरुषों की संख्या कितनी थी? ऑप्शन नंबर ए आपकी देख लीजिए, बी और सी डी में से आपको आंसर बताना है। बहुत शानदार स्टूडेंट्स, चलिए आंसर बताते रहें आप लोग। सिक्स का बी बता रहे हैं काफ़ी लोग, तो देखिए I hope बहुत सारे स्टूडेंट्स की तैयारी बहुत अच्छी है। जिन्होंने सिक्स का बी बताया है बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। वर्ष दो हज़ार ग्यारह के अनुसार मध्य प्रदेश में पुरुषों की जनसंख्या जो है कुछ इस प्रकार थी। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में पुरुषों की जनसंख्या प्रतिशत बताइए आप लोग। पुरुषों की जनसंख्या कितने प्रतिशत थी? ऑप्शन नंबर ए पचास प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी इक्यावन दशमलव इक्यासी प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी आपका सैंतालीस दशमलव नौ प्रतिशत और ऑप्शन नंबर डी उनचास दशमलव तीन प्रतिशत। फटाफट आंसर बताते रहें आप लोग। चलिए बहुत शानदार, काफ़ी स्टूडेंट्स के यहाँ पर आंसर आ रहे हैं, करेक्ट आंसर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स। तो जिन्होंने यहाँ पर देखिए बहुत बढ़िया, सेवेंथ का काफ़ी लोगों के यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो देखिए जिन्होंने सेवेंथ का ऑप्शन नंबर बी बताया बिल्कुल सही है आप। इक्यावन दशमलव इक्यासी प्रतिशत जो है मध्य प्रदेश की पुरुषों की जनसंख्या का प्रतिशत था। ठीक है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में पुरुषों की जनसंख्या का प्रतिशत जो है इक्यावन दशमलव इक्यासी प्रतिशत था। सेवेंथ का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का लिंग अनुपात कितना था? ऑप्शन नंबर ए नौ सौ इकतीस, ऑप्शन नंबर बी नौ सौ पच्चीस, ऑप्शन नंबर सी नौ सौ तैंतीस और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो मध्य प्रदेश का लिंग अनुपात कितना था दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार?
बहुत शानदार स्टूडेंट जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए बताया नौ सौ इकतीस, बिल्कुल सही है आप, ऑप्शन नंबर ए नौ सौ इकतीस। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ आते हैं। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जिला कौन सा है? Option number A Balaghat, option number B Dindori, option number C Mandla और ऑप्शन नंबर डी है आपका शहडोल। देखिए मैं आपको बता दूं, मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल में जो जीके रहेगा एमपी का वो अच्छा खासे लेवल का रहेगा। बाकी सब्जेक्ट जो आपके रहेंगे वो इतने ज़्यादा हाई लेवल के नहीं रहेंगे। आप लोग ऐसा ना करें कि एसएससी लेवल के, सीजीएल लेवल का पढ़ने लगे मैथ्स और रीजनिंग, वो ऐसा ना करें। आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आप लोग देखिएगा एमपी पुलिस कांस्टेबल के, कि उसमें किस प्रकार के प्रश्न आते हैं, पैटर्न क्या है, कौन से टॉपिक से किस किस प्रकार के प्रश्न हैं, लेवल क्या है, सारी चीज़ें आपको वहाँ से समझना होगा। और आपके समझाने के लिए मैं आज या कल आपको कल जो है क्लास से पहले या मॉर्निंग में एक वीडियो बनाकर भेजूंगा, जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि भाई मैंने क्योंकि दो हज़ार आपको सत्रह के और उससे पहले के सारे पेपर एनालाइज किए हैं, मुझे ये फाइंड आउट वहाँ से निकला है कि देखिए ये सारा एक्सपीरियंस बोलता है, ठीक है, उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। तो वहाँ पे लगभग चौवन पेपर होंगे समथिंग, तो उन सभी पेपरों को एनालाइज करने के बाद मैंने निकाला कि मैथ्स के कितने क्वेश्चन आते हैं, कहाँ से आएंगे, साइंस के कितने आएंगे, रीजनिंग के किस प्रकार के आएंगे। तो सारी चीज़ें मैं आपको कल मॉर्निंग में एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, तो वो मैं आपको वहाँ पर बताऊंगा। तो सभी लोग है ना इस स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग ही तैयारी करना, आप लोग ऐसा ना करें, है ना। चलिए इसका आंसर हम बताते हैं। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जिला कौन सा है? तो नाइन्थ का हो जाएगा आपका option number A Balaghat. Balaghat बिल्कुल सही है, यहाँ पे सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जिला है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलते हैं। मध्य प्रदेश का सबसे कम लिंग अनुपात वाला जिला कौन सा? Option number A Bhind, option number B Sheopur, option number C Morena और ऑप्शन नंबर डी है रीवा। तो टेंथ का आंसर आपको बताना है। बहुत शानदार स्टूडेंट्स जिन्होंने यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बताया बिल्कुल सही, आप भिंड बिल्कुल सही रहेगा, ऑप्शन नंबर ए भिंड बिल्कुल सही है। जिन्होंने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ स्टूडेंट लाइक करते चलें, लाइक करते चलें आप लोग, प्लीज़ रिक्वेस्ट है आप लोगों से। देखिए यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट लाइव हैं, प्लीज़ लाइक कर दीजिए स्टूडेंट्स। फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। मध्य प्रदेश की साक्षरता कितने प्रतिशत है? मध्य प्रदेश की लिटरेसी रेट कितने परसेंट है ना, जिसको हम बोलते हैं साक्षरता। ऑप्शन नंबर ए पैंसठ प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी उनहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी है आपका छिहत्तर परसेंट एक प्रतिशत और ऑप्शन नंबर डी है अठहत्तर परसेंट सात प्रतिशत। सभी लोग लाइक कर दीजिए प्लीज़, है ना स्टूडेंट्स। देखिए संडे को तक भी हम छुट्टी नहीं लेते हैं आप लोगों के लिए। मुझे मतलब आज संडे को डिटेल वाली क्लास नहीं कराई है पाँच बजे, लेकिन मुझे मैं कहीं ऐसी कंडीशन में फंसा हुआ था कि फिर भी मैंने जैसे कैसे करके टाइम निकाल कर आप लोगों के लिए छः बजे वाली क्लास ज़रूर ली है, ताकि आपका रूटीन ना बिगड़े, रेगुलरली क्लास लगती रहे, ठीक है। चलिए इलेवेंथ का आंसर काफ़ी लोगों ने बता दिया है, ऑप्शन नंबर बी उनहत्तर दशमलव तीन। मध्य प्रदेश में साक्षरता कितने प्रतिशत है? यह है उनहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत। इलेवेंथ का हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मध्य प्रदेश में पुरुष साक्षरता का प्रतिशत कितना है? ऑप्शन नंबर ए है आपका पैंसठ प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी है पिचासी दशमलव पाँच प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी अस्सी दशमलव तीन प्रतिशत और ऑप्शन नंबर डी है पचपन प्रतिशत। सभी लोग लाइक जरूर करते चले स्टूडेंट्स, प्लीज़ लाइक कर दीजिए फटाफट। देखिए यहाँ पर सत्तर स्टूडेंट लाइव हैं, लाइक मात्र उनचास ने किया है, मतलब इक्कीस स्टूडेंट अभी बाकी हैं। फटाफट आप लोग लाइक कर दीजिए स्टूडेंट्स फटाफट, फिर हम आगे बढ़ते हैं। बहुत शानदार, धन्यवाद जिन्होंने करते जा रहे हैं और भी करते जाइए। सभी लोग लाइक कर दीजिए पहले, जल्दी से लाइक ठोकिए फटाफट, बहुत बढ़िया। तो चलिए मध्य प्रदेश में पुरुष साक्षरता का प्रतिशत कितना है? ट्वेल्थ का हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही रहेगा, अस्सी दशमलव पाँच प्रतिशत। अच्छा, जब अपन ये इनके रेट पढ़ते हैं, जैसे पुरुष साक्षरता, महिला साक्षरता या परसेंटेज कितने हैं पुरुष की, तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना, सबको एक अलग अलग स्पेसिफाई करके लिखना है। जैसे पुरुष का लिखोगे अस्सी दशमलव पाँच तो महिलाओं के साथ मिक्स नहीं करना है, ठीक है। कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है, इस तरह से आपको अलग लिख कर रखना है। भाई परीक्षा में आएंगे प्रश्न, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कहीं से भी आ सकता है। एमपी जी के आपका अच्छा रखना है आपको, और इसे कहते हैं एमपी का करंट अफेयर भी पढ़ना है साथ में, तो इनका ज़्यादा वेटेज रहेगा आप लोगों का एमपी जी के और करंट अफेयर और लूसेंट की विविध। बस इतना आप सामान्य ज्ञान से पढ़ लेंगे ना, तो मैं कह रहा हूँ आपको सेवेंटी परसेंट तो आपका वैसे भी तैयार हो जाएगा, एट्टी परसेंट तैयार हो जाएगा, मतलब एमपी जी के का एट्टी परसेंट, पूरे पेपर का नहीं बोल रहा हूँ। फिर उसके बाद थोड़ा सा आप पॉलिटी वगैरह समझ लेंगे, क्योंकि पॉलिटी से एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं, एक क्वेश्चन तो आता ही आता है। फिर इंडिया लेवल का जो आपका करंट अफेयर होता है वहाँ से आप कम से कम दो क्वेश्चन फंसते हैं। तो इस प्रकार से सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कहाँ से कितने प्रश्न बनेंगे कल की क्लास में। कल मतलब एक वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए, तो उस हिसाब से आपको तैयारी रखनी है। और मैथ्स रीजनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, वही आपको सिलेक्शन दिलवाएगा। और एमपी जी के जिनका स्ट्रॉन्ग है तो समझ लो फाइनली मेरिट तक पहुंच जाएंगे वो लोग। चलिए बहुत बढ़िया, ट्वेल्थ का आंसर काफ़ी लोग बता दिए, ऑप्शन नंबर बी जिनका है वो बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मध्य प्रदेश में महिला साक्षरता का प्रतिशत कितना है? ऑप्शन नंबर सिक्सटी सिक्स प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी पैंसठ प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी उनसठ दशमलव दो प्रतिशत और ऑप्शन नंबर डी है साठ प्रतिशत। तो महिला का साक्षरता रेट कितना है? चलिए आंसर बताते रहें स्टूडेंट्स आप लोग। देखिए सभी लोग लाइक कर दीजिए, फिफ्टी नाइन स्टूडेंट्स ने लाइक किया है और सेवेंटी फाइव लाइव है। प्लीज़ जल्दी जल्दी कर दीजिए ताकि और जल्दी से अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर कर दीजिए। आज बहुत कम स्टूडेंट लाइव आए हैं, आप लोग प्लीज़ लाइक करें। आज संडे को छुट्टी नहीं मनाना है हम हमको किसी भी दिन छुट्टी नहीं रहेगा, क्योंकि अब हमारे पास समय कम है भाई, है ना। चार महीने का समय है पेपर में आपको।
तो उसी हिसाब से आपको अपनी स्पीड में तैयारी रखनी ताकि आखिरी के दो एक महीना पूरा रिवीजन का मिल जाए आप लोगों के लिए। चलिए थर्टीन का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही रहेगा, उनसठ दशमलव दो प्रतिशत। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ चलते हैं हम। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? Option number A Bhopal, option number B Jabalpur, option number C Indore और ऑप्शन नंबर डी है झाबुआ। चलिए बताइए और लाइक भी करते चलें स्टूडेंट्स। पूजा यादव जी मैथ्स की क्लास भी होगी, सब कुछ होगा, अभी थोड़ा सा आप वेट कीजिए, थोड़ा सा और एनालाइज कर लीजिए, क्योंकि मैं अब जो आपको बताऊंगा कल या परसों से जो भी आपकी क्लास स्टार्ट हो सकती है तो वहाँ पर मैं आपको उतना ही पढ़ाऊंगा जो आपके परीक्षा में आएगा, जिसमें आप जो है दो चार नंबर ही आपके कम हो, बाकी आप सही से करें। क्योंकि यार मैं ये चीज़ मानता हूँ ये चीज़ मानता हूँ कि जितना आप मेहनत स्मार्ट तरीके से कीजिए, ऐसा नहीं कि एस एस सी लेवल की मैथ्स और एन टी पी सी level की मैथ्स आप पढ़ना स्टार्ट कर देंगे और पेपर यहाँ पर सिंपल आएंगे तो उनकी ट्रिक भी आपसे नहीं बनेगी सिंपल वालों की, तो फिर क्या मतलब रहेगा। वो भी करते हैं काजल जी, मैथ्स की क्लास भी चालू होगी। चलिए फोर्टीन का आंसर काफ़ी लोगों ने बिल्कुल सही बताया, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी बताया बिल्कुल सही, जबलपुर। सो सबसे ज़्यादा एजुकेटेड या साक्षरता वाला जिला है वो है जबलपुर। चलिए next question, question number fifteen, Madhya Pradesh में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो देखिए इससे पहले ओवरऑल पूछा गया था सभी प्रकार के, है ना, सब महिला और पुरुष दोनों मिलाकर साक्षरता की बात करी। अब अलग अलग बात करेंगे पुरुष की, फिर उसके बाद महिला की। तो पुरुषों के हिसाब से कौन सा जिला सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला है? Option number Jabalpur, option number B Indore Mandsaur, option number C Indore, option number D Narsinghpur. बहुत बढ़िया, जिन्होंने जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी इंदौर बताया बिल्कुल सही है, इंदौर बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर पुरुष साक्षरता सबसे ज़्यादा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? Option number A Bhopal, option number B Jabalpur, option number C Indore, option number D Rewa. चलिए बहुत शानदार, काफ़ी लोगों के यहाँ पर आंसर है। सिक्सटीन का आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बिल्कुल, बहुत बढ़िया, जिन्होंने भोपाल बताया बिल्कुल सही। यहाँ पे महिलाएं सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं, साक्षरता महिलाओं की ज़्यादा थी दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भोपाल में, इंदौर में पुरुषों की थी। ठीक है, समझ गए। अब देखें ओवरऑल देखा जाए महिला और पुरुष सबको मिलाकर तो फिर जबलपुर था। इस प्रकार से आपको याद रखना है दोनों, है ना, डिफरेंस दोनों में समझना है। ऐसा नहीं कि कुछ भी मतलब एकदम दिमाग में घुसाते जाना, उनको आपको एनालाइज करना है कि भाई हमने ये पढ़ा, ये पढ़ा, ये ऐसा था, वो ऐसा था। दिन में आपको उसको रिवाइज भी करते रहना है। रिवाइज ऐसा अपने आप कहीं जा रहे हैं, माइंड में सोचते हुए चले गए कि यार ऐसा पढ़ाया था, वैसा पढ़ाया था, ये हमने समझ गए। चलिए मध्य प्रदेश में न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा? Option number A Alirajpur, option number B Barwani, option number C Sheopur और ऑप्शन नंबर डी धार।
तो न्यूनतम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स, सभी लोग लाइक लेकिन जरूर कर दीजिए। देखिए अगर आपको पसंद आ रहा है तो बिल्कुल सही। तो सबसे कम साक्षरता वाला जिला, न्यूनतम जिला है जो साक्षरता के मामले में, वो है अलीराजपुर। लिटरेसी के मामले में वो है अलीराजपुर, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही। सबसे ज़्यादा पुरुष में इंदौर और पुरुष में सबसे कम अलीराजपुर, समझ गए ना। चलिए, मध्य प्रदेश का सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन? ओवरऑल बात कर रहे हैं अब। पहले हमने ओवरऑल बात करी थी तो किसकी? जबलपुर की सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला। अब बताना है महिला पुरुष दोनों को मिलाकर सबसे कम किसकी है। Option number A Narsinghpur, option number B Alirajpur, option number C Sheopur और ऑप्शन नंबर डी बड़वानी। तो किसकी है सबसे कम? अठारह का। बहुत बढ़िया, तो ये काफ़ी लोगों ने बताया ऑप्शन नंबर बी अलीराजपुर। जिनका अलीराजपुर है बिल्कुल सही है। और आपको मैं बता दूं कि फटाफट आप लोग लाइक करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी करें। बहुत शानदार स्टूडेंट्स, काफ़ी लोगों के आंसर आ चुके हैं अठारह का। जिन्होंने अठारह का आंसर बता दिया है बिल्कुल सही है आप लोग, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही रहेगा आपका अठारह का। चलिए, तो ये है अलीराजपुर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह का आंसर आपका हो जाएगा अलीराजपुर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। तो नाइनटीन का आपको बताना है मध्य प्रदेश में न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा? Option number A Sheopur, option number B Morena, option number C Alirajpur और ऑप्शन नंबर डी भोपाल। फटाफट आंसर देते रहें और लाइक भी करते चलें। तो बहुत शानदार, यहाँ पर नाइनटीन का काफ़ी लोग आंसर दे चुके हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही रहेगा आपका, अलीराजपुर। तो अलीराजपुर यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मध्य प्रदेश में न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला जो है वो है अलीराजपुर। तो देखिए अलीराजपुर महिलाओं के लिए भी है और पुरुषों के लिए, दोनों के लिए न्यूनतम साक्षरता वाला जिला है। मतलब यहाँ पर कफ काफ़ी कम लोग जो है एजुकेटेड है, तो इस वजह से इसको याद रखना आपको। अलीराजपुर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और वहीं अगर हम बात करें जबलपुर की, तो जबलपुर भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि जबलपुर में सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं, महिला और पुरुष दोनों को मिलाकर। समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। मध्य प्रदेश का लिंग अनुपात देश के लिंग अनुपात का कितना कम है?
मध्य प्रदेश का लिंग अनुपात देश के अनु, लिंग अनुपात से कितना कम है? ऑप्शन नंबर ए बारह, ऑप्शन नंबर बी तेरह, ऑप्शन नंबर सी दस और ऑप्शन नंबर डी पंद्रह। चलिए आंसर बताइए आपका इसका। चलिए बहुत बढ़िया, जानकी, राकेश, रिया, अभिषेक, हाकिम, शुभम सेन, काजल और राहुल, बहुत बहुत शानदार स्टूडेंट्स। काफ़ी लोगों के आंसर यहाँ पर करेक्ट आ रहे हैं। थोड़ा सा हम स्पीड यहाँ से पकड़ेंगे क्योंकि काफ़ी समय हो गया है। चलिए इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मध्य प्रदेश में लिंग अनुपात देश के लिंग अनुपात का कितना कम है? तो यह है ऑप्शन नंबर सी आपका दस, ट्वेंटी का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मध्य प्रदेश में जनसंख्या घनत्व है। तो यहाँ पर बात करी जा रही है जनसंख्या घनत्व की व्यक्ति पर किलोमीटर के अकॉर्डिंग, हर एक किलोमीटर में कितना व्यक्ति, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जनसंख्या घनत्व की बात की जा रही है। तो देखिए जनसंख्या घनत्व जानने के लिए बहुत सारे क्राइटेरियाज होते हैं, लेकिन अभी आपको स्पेशली यहाँ पे बोला गया है व्यक्ति पर किलोमीटर। तो आपको ये बताना है ऑप्शन नंबर ए एक सौ नब्बे, ऑप्शन नंबर बी एक सौ चौरानवे, ऑप्शन नंबर सी दो सौ छत्तीस और ऑप्शन नंबर डी आपका है दो सौ। तो इस प्रकार से है ये। चलिए बहुत शानदार, काफ़ी लोगों के यहाँ पर देखिए यहाँ पर हंड्रेड स्टूडेंट्स अराउंड लाइव आ चुके हैं, तो सभी लोग लाइक जरूर करते चलें। आज का हमारा टारगेट है वन फिफ्टी लाइक का। क्लास खत्म होने से पहले डेढ़ सौ लाइक होना चाहिए। तो आप लोग अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो आप लोग लाइक जरूर कीजिए, है ना। ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका दो सौ छत्तीस। मध्य प्रदेश में जनसंख्या घनत्व कितना है वर्ग किलोमीटर में, व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर के हिसाब से देखा जाए तो दो सौ छत्तीस यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर। बहुत शानदार, ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ चलते हैं। मध्य प्रदेश का सर सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा? Option number A Bhopal, option number B Jabalpur, option number C है आपका भिंड ग्वालियर और ऑप्शन नंबर डी है भिंड। तो कौन सा हो जाएगा, फटाफट आंसर बताइए आप लोग। हाँ चलिए बहुत शानदार।
चलिए बहुत शानदार, काफ़ी लोगों के यहाँ पर आंसर आ चुके हैं। बाईस का हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए भोपाल। तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला है ये है भोपाल। आठ सौ चौवन व्यक्ति पर किलोमीटर है, समझ गए आप लोग, आठ सौ चौवन व्यक्ति पर किलोमीटर यहाँ पर भोपाल में जो है घनत्व है व्यक्तियों की। तो ये सारी बातें कर रहे हैं जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार। तो आप सभी को पता है कि हर दस साल बाद जनगणना होती है, तो दो हज़ार ग्यारह में हो चुकी, अब दो हज़ार इक्कीस में होगी। तो अभी जो भी है अभी आपको फ़िलहाल दो हज़ार ग्यारह का ही पढ़ना है, लेटेस्ट डेटा अभी आपके इक्कीस के बाद ही आएंगे, जब भी आएंगे तो उसको भी आप फिर बाद में देखेंगे। चलिए next question, question number twenty three, Madhya Pradesh का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? Option number A Bhopal, option number B Dindori, option number C Mandla और ऑप्शन नंबर डी है आपका बालाघाट। तो मध्य प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या वाला घनत्व जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आंसर आपको बताने हैं। बहुत शानदार, बहुत शानदार। तेईस का जिन्होंने बताया ऑप्शन नंबर बी डिंडोरी, बिल्कुल सही है आप लोग। मध्य प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है डिंडोरी, चौरानवे व्यक्ति पर किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आप लोग आंसर बताते रहें। चलिए बहुत शानदार, काफ़ी लोगों ने आंसर यहाँ पर बता दिया चौबीस का, बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स। सत्ताईस दशमलव छः प्रतिशत। मध्य प्रदेश में नगरीय जनसंख्या कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? इस प्रश्न का मतलब यह है कि जो भी शहरों में रहने वाली जनसंख्या है, पूरी मध्य प्रदेश की जनसंख्या के हिसाब से देखा जाए तो शहरों में रहने वाली जनसंख्या कितनी है वो यहाँ पे पूछा गया था। तो उसका मतलब यह है कि सत्ताईस दशमलव छः प्रतिशत लोग जो है वो शहरों में रहने वाले हैं, बाकी लोग जो हैं वो ग्रामीण व्यक्ति हैं। तो टोटल जनसंख्या मध्य प्रदेश की। चलिए I hope इतना समझ में आ गया होगा आपको। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, मध्य प्रदेश में ग्रामीण जनसंख्या कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत है? अब देखिए पिछले क्वेश्चन में आपको मैंने क्या बोला था, सत्ताईस दशमलव कितना बताया था, छः। अब उससे माइनस कर लीजिए हंड्रेड को, तो आपको नॉर्मली क्वेश्चन जो है सामने समझ में आ जाएगा।
तो ऑप्शन नंबर ए पचहत्तर प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी बहत्तर दशमलव चार प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी चौंसठ दशमलव छप्पन प्रतिशत और ऑप्शन नंबर डी पचासी प्रतिशत। तो मध्य प्रदेश में ग्रामीण जनसंख्या कुल जनसंख्या कितना प्रतिशत है? बहुत शानदार, पच्चीस का जिन्होंने बहत्तर दशमलव चार बताया है, बिल्कुल सही है आप, बहत्तर दशमलव चार। अगर हम बात करें, देखिए बहत्तर दशमलव चार तो होगा ग्रामीण जनसंख्या टोटल का, और फिर उसके बाद हमने सत्ताईस दशमलव छः देखा था शहरी जनसंख्या। जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता इसलिए मैं बता रहा हूँ, ये शहरी ये ग्रामीण। अब देख लो दोनों को जोड़कर हंड्रेड परसेंट हो गई जनसंख्या की नहीं, ये जीरो हो गया आपका, ये भी जीरो हो गया, और सात दो नौ और एक ये यहाँ पर दस हो गया हंड्रेड परसेंट। तो इस प्रकार से क्या होता है, कोई एक नंबर भी आपको डेटा, एक डेटा भी पता है तो दूसरा आपको आसानी से पता चल जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस, मध्य प्रदेश में रहने वाली ग्रामीण जनसंख्या है कितनी है? तो ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आंसर आपको बताने हैं। छब्बीस का सभी को आंसर बताना है, बहुत बढ़िया। चलिए देखते हैं, सभी लोग लाइक ज़रूर कर दें, जिन लोगों ने लाइक नहीं किया है और शेयर नहीं किया है तो लाइक शेयर ज़रूर करें। और इसी के साथ मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार चैनल में आए हैं और पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आप तक नोटिफिकेशन आसानी से पहुंच जाए। चलिए इसका आंसर हम देखते हैं, छब्बीस का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, मध्य प्रदेश में रहने वाली नगरीय जनसंख्या है तो कितनी है मध्य प्रदेश में रहने वाली नगरीय जनसंख्या? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आंसर बताने हैं। तो देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन जो रहते हैं जिनमें इस बड़े नंबर होते हैं तो ये भी आने के चांसेस होते हैं, लेकिन आप लोग सभी अपनी पूरी तरीके से तैयारी करके रखना है। सत्ताईस का देखिए जिन्होंने ए बताया बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, मध्य प्रदेश के किस जिले में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? तो अब हम बात कर रहे हैं, देखो अब आपको कंफ्यूज नहीं होना। मैंने आपसे क्या पूछा था, सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या कहाँ पर है, और तो वो एक अलग बात होती है, वो नंबर में पूछा था मैंने, संख्या में पूछा था, संख्या के हिसाब से। अब यहाँ पे आपसे पूछा जाता है प्रतिशत के हिसाब से, दोनों चीज़ों में अलग होती है। जब आपसे बात की जाए संख्या के हिसाब से बताना है तो अलग ज़िले होंगे, जब बात की जाए कि प्रतिशत के हिसाब से बताना है, प्रतिशत के नज़रिए से बताना है तो अलग होंगे। तो दोनों को मिक्स नहीं करना है, ये चीज़ याद रखना है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, समझ गए। तो जनसंख्या की दृष्टि में प्रतिशत, जनसंख्या जो नगरीय जनसंख्या है प्रतिशत की दृष्टि में सब सर्वाधिक कहाँ पर? Option number Indore, option number B Bhopal, option number C Jabalpur और ऑप्शन नंबर डी सतना। फटाफट आंसर दीजिए, मैं देखता हूँ जरा किसके आंसर सही है। यहाँ पर पानी चाहिए क्या? एक मिनट।
चलिए दोस्तों माफ़ी चाहूँगा बीच में थोड़ा सा। जय हिंद, हरि ओम आरमो जी। ऑफलाइन क्लास रिया जी बताएंगे आपको जैसी स्टार्ट होती है। चलिए बहुत बढ़िया, सुमन साहू का आंसर है, रावत का आंसर है, कुलदीप, संध्या, अभिषेक, आयुषी, अंकित, काजल, संध्या, विनय और अंकित, कुलदीप और राउत, देवेंद्र, बहुत बढ़िया। चलिए थोड़ा सा क्या है फ्लो में आके मैंने बीच में बोल दिया, पानी मांग लिया तो कोई दिक्कत नहीं। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस के आंसर की। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका भोपाल। तो नगरीय जनसंख्या जो कि शहरी जनसंख्या है वो सबसे अधिक जो है प्रतिशत की दृष्टि में देखा जाए तो वो भोपाल ज़िले के अंतर्गत आती है। तो भोपाल ज़िले में सबसे ज़्यादा शहरी जनसंख्या रहती है। समझ गए आप लोग, अट्ठाईस का option number B correct. Question number उनतीस, Madhya Pradesh में किस जिले में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत न्यूनतम है? तो किस जिले में सबसे कम नगरीय जनसंख्या रहती है? Option number A Seoni, option number B Balaghat, option number C Dindori और ऑप्शन नंबर डी है सीधी। उनतीस का आप लोगों को बताना है आंसर। चलिए बहुत शानदार, काफ़ी लोगों के आंसर हैं, सभी लोग लाइक करते चलें। आज का हमारा टारगेट है एक सौ पचास लाइक का। बहुत बढ़िया। तो उनतीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका Dindori, option number C Dindori. चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ चलते हैं हम। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? चलिए आंसर बहुत बढ़िया, काफ़ी लोगों ने दिया है। सभी लोग लाइक जरूर कर दें यार, लाइक करते चलें, शेयर भी करें। आज का टारगेट जो है, चलिए बहुत सारे जितने स्टूडेंट हैं सभी ने लाइक कर दिया है। अब इसी के साथ आपको एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, पहले हम क्वेश्चन रीड करते हैं, इसका आंसर देखें, अगले क्वेश्चन में बात करते हैं। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति कहाँ पाई जाती है? देखिए अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति में तो आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगी ना, बस। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है एस टी कैटेगरी, तो सर्वाधिक एस टी कैटेगरी या फिर सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा? ऑप्शन नंबर ए Dhar, option number B Barwani, option number C है डिंडोरी और ऑप्शन नंबर डी मंडला। तो थर्टी का आंसर आपको बताना है। बहुत बढ़िया, जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए बताया है धार, बिल्कुल सही है आप लोग। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ चलते हैं हम लोग। तो अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपके सामने आ चुका है। मध्य प्रदेश की सबसे कम जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? तो मध्य प्रदेश की सबसे कम जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी? Option number A Bhil, option number B Gond, option number C Baiga और ऑप्शन नंबर डी है भारिया। कौन सी है सबसे कम?
बहुत बढ़िया। देखिए ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही रहेगा आपका, भारिया। तो देखिए तीन ऐसी जनजातियां हैं जो अति मतलब हम उसको बोलेंगे लुप्त प्राय तरीके की जनजातियां हैं, भारिया, सहारिया और बैगा। भारिया, सहारिया, तो ये तीन जनजातियां जो है लुप्त प्राय, इनको मतलब क्या है सरकार के द्वारा इनको संरक्षण दिया गया है ताकि ये पूरी तरह खत्म ना हो जाए। आपको पता होगा कि बैगा, सहारिया और जैसे कि आपको बोलेंगे कि रीवा की भारिया जनजाति, बैगा नहीं है, हाँ भारिया, बिल्कुल भारिया, इसका आंसर बिल्कुल सही है। ये रीवा में वास करते हैं ज़्यादातर, है ना, भारिया। चलिए तो इस प्रकार से आपको इसका आंसर पता चलता है भारिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए मध्य प्रदेश की जनजाति जब मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा तो एक एक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे, तो वहां पर मैं भी कराऊंगा। लेकिन कल जो आपकी क्लास रहने वाली है वो रहेगी मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान। तो सभी स्टूडेंट्स को पाँच बजे मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान पढ़ना है। अभी तक हमारी डिटेल वाली क्लास काफ़ी हो चुकी है, तो जिन्होंने अटेंड नहीं किए तो आप लोग अटेंड कीजिए डेली पाँच बजे। और बहुत ही जल्द आप आप लोगों के लिए Study Ican की तरफ से unacademy में स्पेशल, unacademy ऐप में स्पेशल टेस्ट स्टार्ट हो रहे हैं, तो वो टेस्ट आपको जरूर अटेंड करने हैं। उसका मैं तरीका बताऊंगा, आपको स्पेशल कोड यूज़ करना है जो हमारे चैनल की तरफ से आपको दिया जाएगा। इसकी वजह से आपको जो है फ्री हो जाएगा वो टेस्ट। आप जितने भी चाहें पूरे सब्जेक्ट के, चाहे वो मैथ्स रीजनिंग हो या फिर आप एमपी कांस्टेबल, जेल प्रहरी, mppsc, किसी भी सब्जेक्ट के आप लोग टेस्ट बिल्कुल फ्री में अटेंड कर सकते हैं। लेकिन कल मंडे को आपको मैं उसकी जानकारी बताऊंगा किस प्रकार से आपको उस एप्लीकेशन में जाना है, किस प्रकार से आपको एक हमारा जो कोड है वो यूज़ करके आपको फ्री सारे टेस्ट अटेंड करने हैं। चलिए तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, अब थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं क्योंकि पचास क्वेश्चन तक हम लोग को जल्दी से आना है। जवाली योजना किससे संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए जनजातीय महिलाओं में वेश्यावृत्ति को रोकने के लिए, ऑप्शन नंबर बी भवन निर्माण हेतु अनुदान, ऑप्शन नंबर सी स्वरोजगार हेतु और ऑप्शन नंबर डी है शिक्षा को बढ़ावा देने के हेतु। तो जवाली योजना किससे संबंधित है? बहुत बढ़िया, जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए ए बताया जनजातीय महिलाओं में वेश्यावृत्ति को रोकने के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने जवाली योजना चलाई थी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, पठौनी विवाह किससे प्रचलित है? Option number A Bhil, option number B Gond, option number C Baiga और ऑप्शन नंबर डी है भारिया। तो पठौनी विवाह किससे प्रचलित है, किस जनजाति में प्रचलित है? थर्टी फोर का काफ़ी लोग आंसर यहाँ पर बता चुके हैं, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी बताया है गोंड, बिल्कुल सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, भीलों के घर के समूह को क्या कहा जाता है? तो देखिए भीलों के घर के समूह हो गया, उनके रहने वाले स्थान हो गया, उनका गांव हो गया, उनके पंचायत हो गई। तो ये इस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं कि उनके घरों को क्या कहा, कहा जाता है, उनके रहने वाले स्थान को क्या कहा जाता है, उनकी पंचायत को क्या कहा जाता है, उनकी जो झाड़ फूक करते हैं उनको क्या कहा जाता है, है ना। इस प्रकार से सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। जब मैं मध्य प्रदेश की जनजातियाँ आपको कराऊंगा तो ये सब कुछ आपको शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से याद कराऊंगा, इनके जो भी नृत्य होते हैं, इनके जो पर्व होते हैं, सारी चीज़ों की मैंने ट्रिक बनाई हुई है। क्योंकि अगर आपको अभी भी पढ़ना है तो हमारी प्रीवियसली वीडियो डली हुई है मध्य प्रदेश के जनजाति को, शायद पार्ट नंबर फोर्टीन फिफ्टीन होगा, तो उसमें आप लोग जाके अभी भी पढ़ सकते हैं। लेकिन कुछ नई चीज़ें और ऐड करके मैं आपको नई तरीके से और समझाने वाला हूँ, तो वो शायद बहुत ही जल्द होगी क्लास। चलिए, तो भीलों के घर समूह को क्या कहा जाता है? थर्टी फाइव का काफ़ी लोगों ने आंसर यहाँ पर बता दिया है, जिन्होंने बहुत शानदार, जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी बताया है फाल्या, बिल्कुल सही है। तो जिस प्रकार आपको पता है कि भीलों के घर को फाल्या क्या कहा जाता है, उसी प्रकार इनके जो है खिड़की को क्या कहा जाता है, मकान, मतलब मकान को, देखिए मकान को तो फाल्या बोल दिया, घर को, खिड़की को क्या कहा जाता है, इस प्रकार से अलग अलग प्रश्न आते हैं, तो याद रखना है आपको। Question number thirty six, the Baigas नामक पुस्तक किसने लिखी थी? Option number A S B Roy, option number B Herbert Richard, option number C Verrier Elwin और ऑप्शन नंबर डी मजूमदार। तो the barrier the Baigas नाम की किताब किसके द्वारा लिखी गई? बहुत शानदार, जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी बताया है बेरियर एल्विन, बिल्कुल सही है। थर्टी सिक्स का आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, सहारिया जनजाति के निवासी को क्या कहा जाता है? सहारिया जनजाति के निवासी को क्या कहा जाता है? Option number A Saharana, option number B Phala, option number C Tola और ऑप्शन नंबर डी है मांडना। मांडना क्या कहा जाता है? चलिए बहुत बढ़िया, जिन्होंने यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बताया सहाराना। जैसा कि आपको ऑप्शन से ही समझ में आ रहा है सहारिया जनजाति मतलब सहाराना, तो ऑप्शन से ही आपको समझ में आ जाएगा, उससे मैच करता हुआ इसलिए सही। लेकिन हमेशा मैच करते हुए नाम सही नहीं होते, कभी कभी अलग भी होते हैं, इसलिए ये वाला लॉजिक आपको ज़्यादा नहीं लगाना रहता है, पढ़ना ज़रूरी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शैला किस जनजाति का नृत्य है? तो शैला किस जनजाति का नृत्य है? Option number A Baiga, option number B Gond, option number C Kamar और ऑप्शन नंबर डी है भील जनजाति। तो किस जनजाति का नृत्य है शैला? फटाफट आंसर आपको बताने हैं। बहुत शानदार, शैला नृत्य जो है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही, जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए बताया है बिल्कुल सही, बैगा जनजाति द्वारा शैला नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फारसी भाषा में शहर का क्या अर्थ होता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं थर्टी नाइन के। ऑप्शन नंबर बी जंगल बिल्कुल सही रहेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी की तरफ चलते हैं हम। लमसेना विवाह पद्धति किसमें प्रचलित है? Option number A Baiga, option number B Gond, option number C Kamar और ऑप्शन नंबर डी है भील। तो लमसेना विवाह किस पद्धति किसमें प्रचलित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। बहुत बढ़िया, जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए बताया है बैगा बिल्कुल सही है। लमसेना विवाह जो है बैगा जनजाति में प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, आदिम जाति कोरकू मध्य प्रदेश में कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन नंबर ए दक्षिण के जिले में, ऑप्शन नंबर बी उत्तर पश्चिम के जिले में, ऑप्शन नंबर सी पूर्वी जिले में और ऑप्शन नंबर डी है उत्तर पूर्वी जिले में। तो आदिम जाति कोरकू मध्य प्रदेश में कहाँ पाई जाती है? बहुत शानदार, फोर्टी वन का काफ़ी लोगों का आंसर है ऑप्शन नंबर बी उत्तर पश्चिम के जिले में।
ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर बयालीस, सहारिया जनजाति मुख्य रूप से निवास करती है। तो सहारिया जनजाति मुख्य रूप से कहाँ निवास करती है? Option number A Guna, option number B Shivpuri, option number C Ashoknagar और ऑप्शन नंबर डी है आपका उपरोक्त सभी। तो सहारिया जनजाति कहाँ पर निवास करती है? बहुत शानदार, जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी बताया है बिल्कुल सही, उपरोक्त सभी। तो गुना, शिवपुरी, अशोकनगर जैसे सभी जिलों में ये निवास करती है। Option number question number forty three, Patalkot जो कि छिंदवाड़ा में पड़ता है, पातालकोट में कौन सी जनजाति पाई जाती है? तो option number A Gond, option number B Bhil, option number C Bharia और ऑप्शन नंबर डी सहारिया। देखिए मैंने आपको एक चीज़ बोली थी, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। तैंतालीस का काफ़ी लोगों ने आंसर यहाँ पर सी बताया। देखिए भारिया जनजाति मैंने रीवा अभी आपको स्टार्टिंग में बता दिया था, वो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। लेकिन भारिया जनजाति जो है पातालकोट में पाई जाती है, छिंदवाड़ा के पास है पातालकोट, वहाँ पर भारिया जनजाति पाई जाती है। मैंने अभी रीवा बता दिया था, वो बाय मिस्टेक हो गया थोड़ा जल्दी में, ठीक है, तो उसको हमने करेक्ट भी कर लिया है, कोई दिक्कत नहीं है। तो भारिया जनजाति जो है वो रीवा छिंदवाड़ा के पातालकोट में पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, भगोरिया नृत्य किस जनजाति में प्रचलित है? Option number A Bhil, option number B Bharia, option number C है सहारिया और ऑप्शन नंबर डी पनिका। तो भगोरिया नृत्य किस जनजाति में प्रचलित है? बहुत बढ़िया, जैसा कि आप सभी को पता है भीलों द्वारा ये भगोरिया नृत्य किया जाता है, भील जनजाति द्वारा। और इसी के साथ साथ भगोरिया इनका एक प्रकार का पर्व भी होता है, ठीक है। तो भगोरिया पर्व होता है। भगोरिया पर्व के अंतर्गत भगोरिया पर्व के अंतर्गत क्या होता है कि ये फागुन के मास में शायद मनाया जाता है। और ये क्या करते हैं, जो आदिवासी लोग होते हैं, और उस प्रकार से जो है, एक मिनट रुक जाइए थोड़ा सा। तो इस प्रकार से देखिए भगोरिया नृत्य जो है विश्व प्रसिद्ध भी है। यहाँ पर एक प्रकार से, हाँ एक प्रकार से यहाँ पर जो है शादी की प्रथा भी चलाई चलती है ना, इसमें शादी भी होती है भीलों के बीच में, लड़के लड़कियों के बीच में, तो बहुत ही प्रचलित है।
खार गए।
चलिए बहुत बढ़िया, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस की तरफ चलते हैं। गोल गधेड़ो विवाह प्रथा किस जनजाति में पाई जाती है? Option number A Bharia, option number C B Sahariya और ऑप्शन नंबर डी भील और ऑप्शन नंबर डी है पनिका।
कर रहा हूँ। ठीक है, चलो ठीक ठीक।
बहुत बढ़िया, काफ़ी लोगों ने यहाँ पर आंसर करेक्ट बता दिए हैं। गोल गधेड़ो विवाह प्रथा किस जनजाति में पाई जाती है? पैंतालीस का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है आपका, भील जनजाति में गोल गधेड़ो पाई जाती है। देखिए गोल गधेड़ो विवाह प्रथा क्या होती है, भारिया प्रथा क्या होती है, इनका विवाह प्रथा, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल वाली क्लास में बताऊंगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर छियालीस, मध्य प्रदेश के किस जिले में न्यूनतम जनसंख्या पाई जाती है? Option number A Jhabua, option number B Bhind, option number C Datia और ऑप्शन नंबर डी शाजापुर। तो न्यूनतम जनसंख्या, जनजाति जनसंख्या कहाँ पर पाई जाती है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आंसर बताना है। इसी के साथ आप सभी से एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि जितने भी स्टूडेंट अभी लाइव हैं और जिनको ये सेशन पसंद आ रहा है, फटाफट आप लोग लाइक करते चलें और लाइक करने के साथ अपने जितने भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप हैं वहाँ पर शेयर जरूर कीजिए। और इसी के साथ जो भी नए स्टूडेंट हैं जो आज पहली बार क्लास को अटेंड कर रहे हैं, आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। डेली क्लास अटेंड करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए। चलिए, तो छियालीस का आंसर काफ़ी लोग बता चुके हैं, ऑप्शन नंबर बी भिंड। तो सबसे न्यूनतम, सबसे कम जनसंख्या कहाँ पर पाई जाती है जो कि जनजातीय जनसंख्या है, वो है भिंड जिले में। समझ गए आप लोग? छियालीस का option number B I think आपको क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की तरफ चलते हैं। आदिवासी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए ठक्कर बापा ने, option number B Mahatma Gandhi, option number C Jawaharlal Nehru और ऑप्शन नंबर डी है सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो कल सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जो है, चलिए बहुत बढ़िया, जिन्होंने आंसर यहाँ पर देना स्टार्ट कर दिया था। यहाँ पे शाहिदा का आंसर है, सुमन का आंसर है, जानकी, शिवी, निखिल राणा और गोपीचंद। बहुत बढ़िया शाहिदा। तो काफ़ी लोगों के यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो देखिए सैंतालीस का जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठक्कर बापा ने। तो ठक्कर बापा ने सबसे पहले आदिवासी जो लोग थे उनके लिए ये शब्द का इस्तेमाल किया था। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस की तरफ चलते हैं। निम्न में से किस जनजाति के निवास स्थान को फाल्या कहा जाता है? Option number A Gond, option number B Bhil, option number C Baiga और ऑप्शन नंबर डी पनिका। तो किस जनजाति के जनजाति द्वारा जहाँ पर ये निवास करती है उनके स्थान को फाल्या कहा जाता है? बहुत बढ़िया, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी बताया है भील, बिल्कुल सही है। भील जनजाति के लोगों के घर को या निवास स्थान को फाल्या नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर उनचास, आदिवासी उपयोजना का प्रारंभ किस पंचवर्षीय योजना में हुआ? बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आप लोग जो है अटक जाते हैं, है ना। तो आदिवासी उपयोजना का प्रारंभ किस पंचवर्षीय योजना में हुआ? पहली पंचवर्षीय योजना ऑप्शन नंबर बी है, तीसरी ऑप्शन नंबर सी है पांचवी पंचवर्षीय योजना और ऑप्शन नंबर डी नौवीं पंचवर्षीय योजना। चलिए आंसर देखते हैं कौन कौन बता रहा है। देखिए सभी स्टूडेंट्स लाइक जरूर कर दें, अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर कीजिए। थोड़ा सा बीच में जो है एक प्रॉब्लम हो गई थी, थोड़ा सा क्या हुआ कि बफरिंग होने लगी थी, जिसकी वजह से काफ़ी स्टूडेंट चले गए हैं। आप लोगों को जाना नहीं है, क्लास देखिए बफरिंग होती है तो दोबारा भी चलने लगती है। चलिए बहुत बढ़िया, जिन्होंने यहाँ पर बताया है बहुत शानदार। ऑप्शन नंबर सी पांचवी वंश पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत आदिवासी उपयोजना का प्रारंभ किया गया था। समझ गए? I hope आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। कटमहना बिछवार किसकी उपजातियां हैं? फिफ्टी का बताना है आपको, कटमहना बिछवार किसकी उपजातियां हैं। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आंसर आपको बताने हैं। बहुत शानदार, बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स, काफ़ी लोगों के यहाँ पर करेक्ट आंसर आ रहे हैं। चलिए स्क्रीन पर देख लेते हैं। द्वारिका का आंसर है एस के मंडला, सुमन का आंसर है और रॉबिन का भी आंसर है, निखिल राणा। और भी स्टूडेंट्स आंसर बताते रहें। कटमैना बिछवार किसकी उपजातियाँ हैं? देखिए जब मध्य प्रदेश की जनजातियाँ पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे उपजातियों का और सबकी एक ट्रिक बनाई हुई है, वो सब कुछ आपको मैं बता दूंगा। जैसे कि अगर हम बात करेंगे इनके जैसे विवाह की, है ना, लमसेना विवाह, दूध लोटावा, चढ़ विवाह, पठौनी विवाह, तो ये एक ही प्रकार की जनजाति की है। कौन सी है कोई किसी को पता हो तो आप लोग क्या करें, कमेंट करके बताइए, आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, ठीक है। एक ही जनजाति द्वारा किया जाता है ये। चलिए बहुत सारे स्टूडेंट ने यहाँ पर सी बताया, रोशनी ने, साक्षी ने आंसर दे दिया, आकाश, राम, हाकिम, सतीश, रोशनी और कुशवाहा जी ने। चलिए बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स, काफ़ी लोगों के यहाँ पर आंसर करेक्ट है। ऑप्शन नंबर सी, बैगा जनजाति द्वारा कटमैना बिछवार जो है बैगा जनजाति की उपजातियाँ हैं। बड़े ही प्यारे क्वेश्चन थे आज के और ये पचास क्वेश्चन हो चुके हैं। और जितने भी नए स्टूडेंट आज पहली बार क्लास को अटेंड कर रहे हैं तो आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है और आप सभी लोग लाइक ज़रूर करें और लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। देखिए सब्सक्राइब करना आपके बेनिफिट के लिए भी है और हमें इससे मोटिवेशन भी मिलता है, तो आप लोग सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद क्या करें, बेल आइकन जरूर दबाएं, घंटी का निशान। इससे होगा ये कि जो भी नई अपडेट करूँगा उसका इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच जाएगा। अब मैं कल दिन में आपको एक ऐसी, कल या अभी रात में आपको एक वीडियो बना कर दूंगा जिसमें आपको मैं ये बताऊंगा किस प्रकार से आपको मध्य प्रदेश कांस्टेबल की तैयारी करनी है, क्या स्ट्रेटजी रहेगी और क्या क्या आपको किस सब्जेक्ट में कितना ध्यान देना है। क्योंकि देखिए दो हज़ार सत्रह और उससे पहले के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज किया है मैंने, चौवन क्वेश्चन है दो हज़ार सत्रह में आपको बता दूँ कांस्टेबल के लिए, अलग अलग सभी शिफ्ट को मिलाकर, है ना। तो इनको एनालाइज करने का, देखिए कोई भी एग्जाम होता है उसका लेवल जो है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और उसकी स्ट्रेटेजी आप उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही बना सकते हैं। अगर आप देखो, अगर मैं एग्जांपल बताऊं, अगर आप कांस्टेबल के लिए तैयारी कर रहे हैं और सी जी एल लेवल का मैथ्स पढ़ने बैठ जाएंगे, एन टी पी सी level का मैथ्स पढ़ने बैठ जाएंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा भाई। आपको ये पढ़ना है कि कांस्टेबल में किस टाइप का मैथ्स आएगा, कांस्टेबल में किस टाइप की रीजनिंग के क्वेश्चन आएंगे, mp gk का क्या रहेगा उसमें वेटेज, कितने क्वेश्चन रहेंगे, करंट अफेयर और बाकी सारी चीज़ों का। तो उसी हिसाब से तैयारी करनी है। वीडियो बनाऊंगा मैं आप लोगों के लिए, तो आप लोग सभी लोग है ना उस वीडियो को ज़रूर देखें। चलिए इस वीडियो में इतना ही। किसी को कोई डाउट है तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर, हाँ इसके पी डी एफ के लिए जो है बहुत बढ़िया गौंड जनजाति द्वारा किया जाता है दूध लौटावा, दूध पीकर। अच्छा अच्छा मोनू गुप्ता बहुत शानदार, मतलब ट्रिक आपने बता दी जो मैंने बताई थी आपको ट्रिक, बहुत शानदार। चलिए मोनू गुप्ता बहुत पुरानी स्टूडेंट्स हैं तो इनको तो ज़रूर ये ट्रिक पता है। कनिका यादव, तो इसी प्रकार से मैं आपको ट्रिक वगैरह के माध्यम से भी बताऊंगा सारी चीज़ें। जय हिंद हाकिम जी, सभी को भाई जय हिंद। चलिए तो पाँच बजे वाली क्लास आज नहीं हुई है, आज संडे था तो आज छुट्टी कर ली हमने, किसी अर्जेंट काम में मैं चला गया था, लेकिन अभी छः बजे मैंने समय निकाल लिया आप लोगों के लिए।
तो चलिए बहुत ही जल्द आप लोगों के लिए unacademy में Study Ican की तरफ से आप लोगों को टेस्ट प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं आप लोगों को मैं कोड बताऊंगा, उस कोड के माध्यम से आप लोग unacademy ऐप पर जाकर आप लोग टेस्ट अटेंड कर सकते हैं। पूरे टेस्ट आपको मिलेंगे एमपी कांस्टेबल के अकॉर्डिंग, mppsc के, एसआई के अकॉर्डिंग और जेल प्रहरी, सभी टेस्ट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे वहाँ पर। लेकिन आपको जो कोड बताऊंगा उसी के माध्यम से ही मिल पाएंगे। तो ये सारी जानकारी मैं आपको कल बताऊंगा क्योंकि कल मंडे है। चलिए तो अब हम इस क्लास को यहीं समाप्त करता हूँ। किसी कोई डाउट हो तो nine five double two nine two four zero double five इस नंबर पर व्हाट्सअप करके अपना नाम लिखिएगा और जो भी डाउट है पूछ सकते हैं। उसी के बाद आपको कहूँगा कि इसका पीडीएफ नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सअप ग्रुप में मिल जाएगा, जिसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दी गई है। अब इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद दोस्तों।